ज्योतिबा फुले की आज जयंती थी। संसद भवन में उनकी तस्वीरें लगी हैं। सोशल मीडिया पर तमाम bahujan समाज के लोग, खासकर शोषित, वंचित, एससी, एसटी, ओबीसी, किसान, महिलाएं, सब उनको याद कर रही है। लेकिन टीवी अखबार से वो गायब हैं। सोचिए, भारत के प्रधानमंत्री मन की बात में वो कह रहे हैं कि ये महीना फुले अंबेडकर का है। लेकिन क्या वजह है कि इस देश के वो लोग जो इस देश के सिस्टम में बैठे हुए हैं वो इन सब चीज़ों को नहीं मानते हैं? क्यों? मुझे लगातार यूपी से कॉल आ रहे हैं। अभी मुझे तुरंत फ़ोन आया था कि हम लोग यहाँ बुद्ध कथा करवाना चाह रहे हैं, प्रशासन कह रहा है कि बिना अनुमति के नहीं होगा। सहारनपुर से फ़ोन आता है कि बाबा साहब की जयंती, फुले साहब की जयंती के लिए परमिशन की बात होती है गांव में बुद्ध कथा। लेकिन बताइए, क्या और तमाम दूसरे लोग जो कार्यक्रम करते हैं, जो अपने घर में निजी पूजा पाठ कराते हैं, क्या उसके लिए परमिशन है? तो ये सब कुछ होता रहा है। लेकिन सोचिए, फुले क्यों जरूरी हैं? क्या वो इसलिए कि सर सिर्फ वो पिछड़े समाज से थे? नहीं, फुले इस देश के राष्ट्र निर्माता थे। अंबेडकर क्यों जरूरी है? अंबेडकर एक राष्ट्र निर्माता थे। मैं फुले साहब, पेरियार साहब, अंबेडकर साहब, bpmandal साहब को क्यों मानता हूं? क्या उन्होंने मुझे कोई संपत्ति दी है, कोई जमीन दी है? नहीं। इस देश में वर्ण व्यवस्था थी, धर्म आधारित शोषण था, जिसमें साफ था कि वैश्य हो, छत या शूद्र हो या अछूत हो, उसको पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं था, उसके पास संपत्ति नहीं थी, उसके पास जमीनें नहीं थी, वो कारोबार नहीं कर सकता था। इन तमाम bahujan महापुरुष जिनको हम कहते हैं, इन लोगों ने उन लोगों की लड़ाई लड़ी जिनको छूत और अछूत बना दिया गया, शूद्र बना दिया गया था। आप सोचिए उसका असर क्या है। उसका असर आज भी है। इस देश में बड़े पदों पर पहुंच चुका S C, S T, OBC, Jat, Patel, Maratha, Gurjar पहले जाति बताने से हिचकिचाता था। वो चाहता था कि मेरी जाति न पता चले। क्यों? क्योंकि जाति आधारित शोषण है, जाति आधारित हीनता है। फुले साहब, सोचिए, उस दौर में अंग्रेजों का दौर है, उनके साथ जातिवाद होता है। उसके बाद वो तय करते हैं कि जातिवाद के खिलाफ लड़ना है। फुले साहब ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले को पढ़ाते हैं, वहां से स्कूलों का सिलसिला शुरू होता है। इस देश में महिलाओं को पढ़ने का अधिकार फुले दंपत्ति दिलाते हैं। उससे पहले उनके लिए कोई स्कूल का कंसेप्ट नहीं है, स्कूल के दरवाजे खुले बंद हैं। इस तरह से जातिवादी व्यवस्था है और महिलाओं के खिलाफ व्यवस्था है।
लेकिन वो व्यवस्था आज भी चल रही है। कोई तो वजह होगी जो इस देश के राष्ट्र निर्माता, राष्ट्रपिता को लोग या तो जानते नहीं है या जानने की कोशिश नहीं करते हैं। क्या है सच? सच ये है कि आज भी वो लोग जो इस देश के संवैधानिक व्यवस्थाओं को नहीं मानना चाहते हैं, जो मनुस्मृति में भरोसा रखते हैं, जो जातिवाद को बनाए रखना चाहते हैं, वो भले ना बोलते हों। अद्भुत है ये देश। जिन लोगों ने जाति बनाई, जिन्होंने जाति का फायदा उठाया, अब वो जाति पर बहस नहीं करना चाहते हैं क्योंकि उससे नुकसान हो रहा है। सोचिए, आज शेरों की गिनती बताई जा रही है। तमाम पत्रकार चित्रा त्रिपाठी शेरों की गिनती की यूज करती है, लेकिन इस देश में उन लोगों की गिनती नहीं हो रही है जिनके साथ शोषण हुआ, जिनके साथ पीढ़ी दर पीढ़ी अशिक्षा जोड़ दिया गया। आप सोचिए, jyotibaphule, babasahebambedkar, अगर ये दोनों, bpmandal साहब, मैं अप्रैल का महीना इसलिए इन्हीं तीनों लोगों पर नाम ले रहा हूं, अगर ये नहीं होते तो हमारे तन पर कपड़ा नहीं होता, हमारे लिए स्कूल के दरवाजे नहीं थे, स्कूल के दरवाजे खुल भी गए थे तो हमारे लिए नौकरियां नहीं थी। और आज भी सोचिए, आजादी के 75 साल बाद जब वोट का डर है, जातिवाद कितना महीन काम करता है वो समझिए। आजादी के 75 साल बाद आज भी जब वोट का डर है, पता है कि इस देश में किसान एससी एसटी ओबीसी 90-95% है जिनके पास वोट है, एससी एसटी का पार्लियामेंट में रिजर्वेशन है, ओबीसी के नाम पर राजनीति हो रही है, उसके बाद भी क्या हो रहा है? मध्य प्रदेश के एमपीएससी में क्या हुआ, मध्य प्रदेश आयोग में जो एग्जाम आया है उसके रिजल्ट आया उसमें क्या हुआ, हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी में क्या हो रहा है, मध्य प्रदेश में जुडिशियरी की रिजल्ट आया उसमें क्या हो रहा है, और आज भी चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक कैसे लोग बैठे हुए हैं। ये मत कहिए कि वो मेरिट के दम पर है, वो इसलिए सिस्टम में बैठे हुए हैं कि उन्होंने इस देश के 90-95% लोगों को मौका ही नहीं दिया। उनको सफाई कर्मचारी, मजदूर, किसान बना के रखा हुआ, उनके बच्चों के पढ़ने के दरवाजे बंद हैं। और आज जब आज़ादी की वजह से, संविधान की वजह से, फुले साहब की वजह से वो रास्ता खुला, तो आज भी कॉलेज में जो पहुंच जाता है उसका अंगूठा काटते हैं, उसको नंबर नहीं देते हैं। बिहार सरकार ने कहा है कि अगर किसी को 30 नंबर से कम और 80 नंबर से ज़्यादा होगा तो आपको एक्सप्लेनेशन देना होगा। मध्य प्रदेश आयोग का रिजल्ट आया है, वहां 40 से ज़्यादा नंबर नहीं मिले हैं एससी एसटी ओबीसी और किसानों को, और 80 से कम नंबर नहीं मिले हैं अनरिजर्व कैटेगरी को। ये सब ऐसे ही नहीं हो रहा है, ये सब सोची समझी साजिश के तहत होता है। मैं फिर कह रहा हूं, भारत में धर्म की लड़ाई बहुत नई है। इस देश में किसी भी धर्म के लोगों ने अपने ही धर्म में जिनको जाति की वजह से गुलाम बनाया गया, उनकी गुलामी के खिलाफ नहीं लड़ा। इस देश में सभी धर्मों का सम्मान है, आपका धर्म संवैधानिक अधिकार है, लेकिन किसी भी धर्म ने इस देश में जो जाति व्यवस्था थी उसके खिलाफ हुंकार नहीं भरा। एकमात्र सत्यशोधक समाज स्थापित करने वाले ज्योतिबा फूले, मंडल कमीशन की सिफारिश बनाने वाले मंडल bpmandal साहब और डॉक्टर अंबेडकर संविधान निर्माता, उन्होंने इस देश की जो सबसे पुरानी बीमारी थी जातिवाद, उसका इलाज करना शुरू किया, जो आज भी चल रहा है। इस देश में आप कुछ भी हो सकते हैं, आप सिख धर्म अपना सकते हैं, आप इस्लाम अपना सकते हैं, आप क्रिश्चियन हो सकते हैं, आप हिंदू हो सकते हैं, बुद्धिस्ट हो सकते हैं, जैन हो सकते हैं, पारसी हो सकते हैं, लेकिन जाति आपका पीछा नहीं छोड़ती है। इस देश की मूल समस्या जातिवाद है, जातियां हैं। और इसीलिए सोचिए, आज तो मेरा एक बहुत ही अनोखा और बुरा अनुभव रहा। सोचिए ऐसे दौर में आप मतलब क्या बताओ, आप कल्पना कीजिए, कोई महिला जो बहुत सफल है और उसका पति जो असफल है, और महिला bahujan समाज से है और पति जो है वो अनरिजर्व कैटेगरी से है, उसके बाद भी किसका हुक्म चलता होगा? आप कह सकते हैं पेट्रियार्की के हिसाब से पुरुष फैसला लेते हैं, लेकिन इस खेल को पलट दीजिए। अगर कोई पुरुष सफल है, सवर्ण है, महिला असफल है, अनरिजर्व गैर सवर्ण है, तो किसका चलेगा? दोनों ही हालत में किसका चलेगा? इसको एक और खेल एंगल से देखिए कि कोई महिला जो है वो बहुत सफल है, पुरुष असफल है, लेकिन पुरुष अनरिजर्व कैटेगरी से है तो उसका वर्चस्व है, तो ये पेट्रियार्कल है, मैं मानता हूं। लेकिन वही सोचिए कि क्या अगर कोई महिला, अगर कोई महिला सवर्ण है और सफल है और उसका पति bahujan है और असफल है, तब पेट्रियार्कल काम करेगा? क्या वो पुरुष डोमिनेट कर सकता है? नहीं। मैं इसीलिए कह रहा हूं ये जाति का खेल बहुत महीन है। अगर कोई महिला है और वो सफल है लेकिन वो अनरिजर्व कैटेगरी का है तो वो पेट्रियार्कल उसको आप कहेंगे। लेकिन वहीं जब कोई पुरुष सफल है और वो महिला असफल है तब भी उसको पेट्रियार्कल ही कहेंगे। लेकिन उसको क्या कहेंगे जब कोई महिला असफल है, सफल है, पुरुष असफल है, फिर भी वो डोमिनेंट होती है। तो ये सिस्टम बना हुआ है। तो ये सब जाति की जो है, इसी सब का इलाज कर रहे थे फुले साहब। और मैं फिर कह रहा हूं, जो लोग जाति नहीं बताते हैं ना, वो असली महीन जातिवाद करते हैं। तुलसीदास ने कभी अपनी जाति नहीं बताई, लेकिन उनका पूरा साहित्य पढ़िए, उसमें सिर्फ जाति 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 श्रेष्ठता का भाव है। कबीर साहब, रविदास साहब ने जाति बताई जगह जगह, क्योंकि वो जातिवाद के खिलाफ लड़ रहे थे। हम लोग जातिवाद के खिलाफ लड़ रहे हैं। बिहार यूपी में जातिवाद के खिलाफ लड़ाई है, फुले पेरियार अंबेडकर की लड़ाई है। आप सोचिए, इस देश में धार्मिक सुधार आंदोलन चले सवर्ण समाज के द्वारा, जनरल कैटेगरी के द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशनल टाइम में बात करो, लेकिन जाति सुधार के आंदोलन नहीं चले। इस देश में धर्म सुधार के बहुत सारे आंदोलन चले, लेकिन जाति सुधार के आंदोलन किसने चलाया? बहुजनों ने चलाया, फुले साहब ने चलाया, पेरियार ने चलाया, अंबेडकर ने चलाया, bpmandal साहब ने चलाया, रामस्वरूप वर्मा ने चलाया, जगदेव जगदेव प्रसाद ने चलाया, रामस्वरूप वर्मा ने चलाया, अंकली ने चलाया, न जाने हजारों ऐसे नाम होंगे, कहां तक नाम लूं। तो आप बताइए कि जो लोग धर्म सुधार का आंदोलन चला सकते हैं वो जाति सुधार का आंदोलन क्यों नहीं चलाते हैं? और इस देश में धर्म की लड़ाई बहुत नई है, एकदम ताजी है। इस देश में धर्म कोई भी हो, जाति की लड़ाई लंबे समय से और जाति का शोषण आज भी बना हुआ है। और इसीलिए फुले पेरियार अंबेडकर जो हैं वो आज भी जातिवादियों के नज़र में खटकते हैं। लेकिन कल्पना कीजिए, अगर फुले पेरियार और bpmandal साहब नहीं होते तो इस देश के पंचानवे परसेंट आबादी, मैं एक दो नहीं कह रहा हूं, पंचानवे परसेंट आबादी और उसमें अनरिजर्व महिलाएं, इन सब के साथ जो अत्याचार था, जो भेदभाव था, महिलाओं के साथ दो तरह का भेदभाव था। एक तो पेट्रियार्कल भेदभाव था और दूसरा जो महिलाएं गैर सवर्ण थी उनके साथ पेट्रियार्कल और जाति दोनों के आधार पर भेदभाव था। मतलब bahujan समाज की महिलाएं दोहरी मार झेल रही थी, उसके खिलाफ फुले लड़ रहे थे, jyotibaphule और सावित्रीबाई लड़ रही थी, और बाबा साहेब ने इसलिए उनको गुरु माना है। ये तस्वीरें देखिए, एस सी एस टी समाज के लोगों ने आज दिल्ली में उनको मनाया। बीजेपी के युवा नेता हैं गुरु प्रकाश, वो भी एक लेक्चर उन्होंने दिया है फुले साहब पर। तो सोचिए, पार्टी कोई भी हो, फुले, पेरियार, मंडल को उनके लोग जानने लगे हैं, मानने लगे हैं और देर सवेर ही सही एक समय आएगा। आज के डेट में किसी भी दल की राजनीति S C S T O B C के बगैर नहीं चलेगी। अगर सामाजिक आंदोलन जारी रहा, लोगों में जागरूकता आती रही, तो एक दिन इस देश के जो मूल निवासी हैं, जो जिनको जाति के आधार पर शोषित वंचित रखा गया है, उनको एक दिन अधिकार मिलेगा। बस शर्त इतनी है कि जो बाबा साहब का संविधान है वो बचा रहे, संवैधानिक तरीके से अपनी आवाज़ उठाइए। और सोचिए, मैं तो ताज्जुब करता हूँ, वो कौन लोग हैं जो धर्म सुधार की तो का तो आंदोलन चलाते हैं, लेकिन जातिगत सुधार का आंदोलन नहीं चलाते हैं, जातीय अधिकार की बात नहीं करते हैं, जातीय शोषण की बात नहीं करते हैं। वो ठीक वैसे ही जब इक्कीसवीं सदी का भारत का अनरिजर्व कैटेगरी का आने वाला पत्रकार प्रो हिंदू हो सकता है, प्रो मुस्लिम हो सकता है, लेकिन वो pro S C S T O B C नहीं हो सकता है। तो ज्योतिबा फुले हों, bpmandal साहब हो या डॉक्टर अंबेडकर हों, इन लोगों ने धर्म सुधार का आंदोलन नहीं चलाया, जाति सुधार का आंदोलन चलाया, जातीय भेदभाव के खिलाफ आंदोलन चलाया, क्योंकि इस देश की सबसे बड़ी जो बीमारी है वो जातिवाद है। और सोचिए, इस देश का कोई भी धर्म हो, उसमें वही लोग धर्म के लाभार्थी हैं जो उसी धर्म में जाति के आधार पर सबसे ऊपर हैं। आप किसी भी धर्म के हों, आप खुद इस हिसाब किताब को लगाए कि आप जिस धर्म में हैं उस धर्म में ऊपर कौन लोग हैं, उस धर्म में भी ऊपर कौन लोग हैं, जो उस धर्म के जातीय संरचना में ऊपर हैं, वही धार्मिक संरचना में भी ऊपर हैं। मतलब आपका धर्म कोई भी हो, लेकिन अगर आपकी जाति ऊपर नहीं है तो आप धर्म के भी लाभार्थी नहीं हो सकते हैं। तो मंडल साहब, फुले साहब, डॉक्टर अंबेडकर, बाबा साहेब जाति नाम की बीमारी का इलाज कर रहे थे, इसीलिए आज उनको, वो आज भी जातिवादियों के नज़र में खटकते हैं। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।